जान कुमार सानो और निकी तंबोली ये वो ऐसी प्रेम कहानी है जो अधुरी रह गए जहां पर जान ने तो साफ बोल दिया था कि मुझे निकी बेहत पसंद है निकी ने भी बोल दिया कि मुझे जो है जान बेहत पसंद है बर जब खेल की बात आई थी तो जान को धक्के मार के निकाल दिया था निकी तंबोली ने अब जान ने अपना रियक्शन दिया है कि निकी क्या वाकई एली के प्यार में गिरफ्त हो चुकी है मैं राउर बहुत स्वागत कता हूं आपका फीफा फूज में बिग बॉस बोले तो फीफा फूज चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि चाहे हैं तो कर लें और बेल आइकन को जरूर रिट करें अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर निकी- पंबोली को लेकर in के दिनों में दोस्तों क्या कर रही है वो अपनी इलायंस बनाने की कोशिश कर रही है ऐली गोनी के साथ ऐली गोनी की परस्नैलपी से वह चाम- अब दोस्तों आपको बताना चाहता हूं तो जान ने अपना honest reaction दे दिया है जान कहता है कि honestly जब निकी की बात आती है तब मेरे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ एक बात आती है कि she is a gamer जी हाँ उसके पास gamer's mind है वो अपना दिमाग चलाती है So I really don't know about her feelings for Ellie Goni are genuine or not यहां पर उन से पुछा जाता है कि Ellie के प्रति उसका जो प्यार है जो feelings है क्या वो genuine है या नहीं वो कहते है कि निकी का जो दिमाग है वो gamer's mind है तो वो खुछ भी हो सकता है फिर वो यह भी कहते है कि I am not in the house and also getting to see the footage as much as you guys are Nikki is smith by Ellie since day one I guess it's good if she feels for him it will also be good if it is for the game because that will definitely help Nikki to go ahead I don't know how true or false her entire silence sentence is given the fact given the fact I am also a viewer now so I am also confused just like any other viewer यहां पर जानकुमार सानु ने साफ बोल दिया है कि Nikki अगर यह गेम के लिए कर दिये तो अच्छा है उसके लिए क्यूंकि उसको मदद मिलेगी और वो शो में आगे बढ़ेगी अगर उसके लिए यह रियल है तो हम क्या कह सकते हैं और इस वक्त आप लोगों के सामने मेंगी भी बहीं कंडिशन है जो आप लोगों की है निकि हम लोग अभी व्यूवर ही बन रखे हैं तो दोस्तों निकी तंबोली को लेकर फाइनली जानकुमार सानु का आया रियाक्शन आपको क्या है कहना कमेंट सेक्शन में इसके बारे मुझे जरूर बताएं चलता हूँ मैं अपना ख्याल रखे अलाएं